स्वागत है आपका आपके चैनल हिंदी मेडिसिन reviews में। मैं हूं आपके साथ अनीस भारती और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं clozotic ear drop के बारे में। तो दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखें। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि clozotic ear drop का क्या यूज़ है, इसे कैसे इस्तेमाल करना चाहिए और इसके क्या side effect, सारी जानकारी आज की वीडियो में लेंगे। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो अभी सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल के आइकन को भी दबा दे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे clozotic ear drop के बारे में। तो दोस्तों, clozotic ear drop है तो एक यूनिवर्सल कंपनी का मैन्युफैक्चर किया हुआ ब्रांड है। और दोस्तों, इसकी अगर हम पैकिंग की बात करें तो काफ़ी खूबसूरत पैकिंग है। और दोस्तों, इसकी अगर हम प्राइस की बात करें तो ये चालीस रुपये का एक ड्रॉप आता है और ये जेनरिक मेडिसिन है। और दोस्तों, इसके अगर हम कंटेंट की बात कर ले तो इसके अंदर है क्लोरामफेनिकॉल, बेक्लोमिथाजोन और उसी के साथ साथ कोट्राइमोजोल, डेप्रोपियोनेट, लिग्नोकेन हाइड्रोक्लोराइड और ग्लिसरीन इसके अंदर अवेलेबल है। और दोस्तों, आइए अब हम इसके यूजेस के बारे में जान लेते हैं। और दोस्तों, अंदर से अगर देखा जाए तो एक छोटी सी डिब्बी के अंदर ये जिस तरह से अभी हमने zoxan, जिस तरह से इससे पहले की वीडियो में हमने zoxan ड्रॉप के बारे में जाने थे, उसी तरह का ये एक पैक आता है। और दोस्तों, अगर आपने zoxan ड्रॉप की वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगा, आप वहां पर जाकर देख सकते हैं। तो आइए दोस्तों, clozotic ear drop का यूजेस, side effect और कैसे इसको लेना है उस बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों, आइए इसके यूजेस के बारे में हम बात कर लेते हैं। दोस्तों, कान के किसी भी तरह के इन्फेक्शन के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। उसी के साथ साथ दोस्तों, अगर आपके कान में फोड़ा हो गया है या फुंसी हो गई है या फिर फंगल इन्फेक्शन हो गया हो तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं और आपको इस उस कंडीशन में बेहतरीन रिज़ल्ट आपको मिलता है। और उसी के साथ साथ दोस्तों, अगर आपके कान में मैल हो गया या फिर धूल के कारण कुछ मट्टी हो गई या उस धूल के कारण आपका कान दुखने लग गया हो तो आप उस कंडीशन में इसको यूज़ कर सकते हैं और आपको अच्छा खासा रिज़ल्ट देखने को मिलेगा। दोस्तों, इसके जैसे बहुत से प्रोडक्ट मार्केट में अवेलेबल है, लेकिन ये एक बेहतरीन प्रोडक्ट है। दोस्तों, कान में ठन ठन या खटखट जैसी आवाज़ें, बहुत सारी आवाज़ आती है, कभी-कभी सुर सुर ऐसी आवाज़ आती है या फिर कन कन ठन ठन, तो उस सूरत में भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। मतलब कान की हर प्रकार की समस्या के लिए ये बेहतरीन प्रोडक्ट है।
तो दोस्तों आइए आप जान लेते हैं कि इस ड्रॉप को आपको कब नहीं इस्तेमाल करना चाहिए। दोस्तों अगर आप तो कान में इस ड्रॉप के साथ साथ कोई और ड्रॉप डाल रहे हैं तो आप इस ड्रॉप का यूज़ ना करें, या फिर अगर आप यूज़ कर करते भी हैं तो आपके डॉक्टर की सलाह के बाद ही यूज़ करें। और दोस्तों उसी के साथ साथ अगर आप इस ड्रॉप को आपके छोटे बच्चे के कान में डाल रहे हैं तो अपने डॉक्टर की सलाह के बाद ही डालें। तो दोस्तों clozotic ड्रॉप है तो कान की हर तरह की समस्या के लिए यूज़ होता है। तो आइए दोस्तों अब हम इसके डोसेस के अगर हम बात कर ले तो आपको सबसे पहले इसे तो अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार लेना चाहिए। और उसी के साथ साथ दोस्तों मैं आपको बता दूं, एक बार आप जब हम इसको यूज़ करना स्टार्ट कर ले तो इसको आठ दिन से पहले पहले ख़त्म कर दे। और दोस्तों इसके जो डोसेस की अगर हम बात करें तो चार से पाँच ड्रॉप आपको कान में डालना है, मतलब चार से पाँच बूंद आपको कान में डालना है। और ये डेली लेना है, डेली तीन से चार बार आप डाल सकते हैं, यानी कि सुबह दोपहर शाम आप है तो तीन बार चार से पाँच बूंद, चार से पाँच ड्रॉप अपने कान में डाल सकते हैं। दोस्तों clozotic ड्रॉप को यूज़ करने से पहले आप है तो अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप है तो clozotic ear drop को यूज़ करना चाहते हैं तो अपने कान में कभी भी पानी ना जाने दें, या फिर आप है तो जिस टाइम इसको यूज़ कर रहे हैं उस टाइम अपने कान में पानी ना डालें, कोई भी तलर, तरल पदार्थ ना डालें जिससे आपके कान में और फंगल इन्फेक्शन बढ़ जाए। ऐसी कोई भी चीज़ आपको आपके कान में नहीं डालनी चाहिए। तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि clozotic ear drop के side effect के बारे में भी एक वीडियो बनाई जाए तो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। मैं इस वीडियो में भी उस उस टॉपिक को कवर कर सकता था, लेकिन ये वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं वो वो टॉपिक है तो अगली वीडियो में लूँगा। तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं कि आप है तो clozotic ear drop का side effect की वीडियो भी देखना चाहते हैं। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा रिव्यू clozotic ear drop का। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल के आइकॉन को भी दबा दें। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नई मेडिसिन के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त।